हेलो अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel Aamir Khan students guiders channel. Viewers, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा यमीस्ट होने वाली है। new recipe आपके साथ शेयर करने लगी हूँ, सो वीडियो एंड तक वॉच कीजिएगा ताकि तमाम डिटेल्स आपको समझ में लग जाए। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिएगा for upcoming and latest videos की नोटिफिकेशन सबसे पहले हासिल करने के लिए। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ। तो आज की जो रेसिपी है वो अंडे के कबाब किस तरीके से बनाने हैं, तो सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स नोट कर लीजिए। तो हमने जो है एक किलो आलू को अच्छी तरीके से बॉयल करके और उसके बाद जो है गरम-गरम आलू के ही आपने छिलकों को उतार लेना है ताकि जो है बाद में वो छिलके जो है वो उतरते नहीं ठंडे होने के बाद। तो आपने आलूओं को छिलके उतार के इसको बाउल में डालकर छोड़ देना है ताकि जो है इसका टेम्परेचर थोड़ा सा लो हो जाए, उसके बाद ही हम इसको पीसेंगे। सेकंड हमने जो इंग्रेडिएंट लिया है वो हमने अनियन यानी कि प्याज लिए हैं। दो मीडियम साइज़ के मैंने प्याज लिए थे, उसको पील ऑफ करके आपने छोटे-छोटे स्लाइसिंग में इस तरीके से कटिंग कर लेनी है। स्लाइसिंग बड़ी ना हो, हमने क्यूब शेप में जो है इसकी कटिंग कर ली है। तो हमने कटिंग कर ली। उसके बाद हमने जो है वो ली हैं ग्रीन चिलीज़ और कोरिएंडर लीव्स यानी कि हरी मिर्च और हरा धनिया हमने ले ली है तीन तीन खाने के चम्मच, और हमने इसको छोटे छोटे स्लाइसिंग में कटिंग कर ली है। उसके बाद हमने अपना चिकन लिया है। चिकन को हमने जो है बॉयल किया था सॉल्ट डालकर। तो जब जो है हमारा चिकन बॉयल्ड हो गया था तो इस तरीके से हमने इसको छोटे छोटे जो है वो रेशो में उसकी कटिंग कर लेनी है। हाथ से आपने इसको इस तरीके से कर लेना है। एक पाव हमारा चिकन था। उसके बाद चार हमने जो है वो अंडे लिए थे, उसको हमने बॉयल्ड किया था, उसको पील ऑफ करके इस तरीके से आपने क्यूब शेप में कटिंग कर लेनी है नाइफ़ की मदद से। तो सारी चीज़ें आपने इस तरीके से जो है वो बॉयल करके कटिंग करके रेडी रख लेनी है। उसके बाद स्पाइसेस चंद यूज़ होंगे और आ, कौन कौन से हैं वो ये है साबुत ज़ीरा, नमक, सॉल्ट यानी कि हमारी काली मिर्च पाउडर यानी कि जो है ब्लैक पेपर, एंड उसके बाद अदरक लहसुन का पाउडर, एंड उसके बाद जो है हमने टू पिंच या वन पिंच आप यूज़ कीजिएगा कलौंजी। ये सारी एक एक खाने के चम्मच बाकी चीज़ें हैं और कलौंजी सिर्फ वन टू टू पिंच चुटकी हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपने जो है रेडी करके रख लेनी है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है उसकी तरफ चलते हैं। बाउल में हमने जो अपने आलूओं को डालना है और हाथों की मदद से उसको जो है वो मैश कर लेंगे हम। आलूओं को मैश करने के बाद हमने क्या करना है, दो खाने के चम्मच हमने जो है सूखा धनिया साबुत लेना है। इस तरीके से अपनी हथेली पर डाल के उसको आपने क्रश कर लेना है। तली के ज़रिए जो है आपने उसको मसलना है और उसके बाद जो है हमने अपना सूखा धनिया साबुत इस तरीके से वो जो है वो हाथों की मदद से ही जो आप जब इसको क्रश करेंगे तो आपका जो है सूखा धनिया इस तरीके से छोटे छोटे जो है वो कटिंग आ जाएगी। उसके बाद आपने सारे स्पाइसेस डाल देने हैं जो मैंने आपको बताए थे। उसके बाद प्याज हम डाल देंगे अपना चॉप हुआ, एंड उसके बाद जो है हम अपना ऐड करेंगे हरा धनिया और हरी मिर्च ऐड करेंगे क्रश्ड, एंड उसके बाद हम अपना जो है वो बॉयल्ड एग ऐड करेंगे जो हमने क्रश्ड किए थे बॉयल्ड, एंड उसके बाद हम अपना चिकन बॉयल्ड क्रश्ड ऐड करेंगे, एंड उसके बाद हमने क्या करना है, ये सारी चीज़ें हमने डाल दी हैं। उसके बाद आपने इसको अपने हाथों की मदद से, जैसे आप आटा गूंथते हैं ना हाथों से, तो उस तरीके से आपने इसको अच्छी तरीके से मैश करना है, मसलना है, बाइंड करना है, ताकि सारे मटेरियल जो हैं वो अच्छी तरीके से एक दूसरे के साथ मिक्स हो जाएं, बाइंड हो जाएं और सारे स्पाइसेस भी उसके अंदर जो हैं वो मिक्स हो जाएं। इस स्टेज पर आपने स्पून यूज़ नहीं करनी कि आप स्पून से जो है वो मिक्स कर लीजिएगा, क्योंकि जो काम हाथ से करने वाला है वो हाथ से ही कीजिएगा। स्पून वगैरह को साइड पर कीजिए, हाथ की मदद से अच्छी तरीके से मिक्स कीजिए, बाइंड कीजिए, ताकि आपका सारा मटीरियल एक जैसा हो जाए। जब सारा मटीरियल एक जैसा हो जाएगा तो उसके बाद ही आपने कबाब रेडी करने हैं। तो हम जो है इसको हाथों की मदद से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि जो है हमारा मटेरियल एक जैसा हो जाए। जब आपका मटेरियल एक जैसा हो जाएगा तो उसके बाद आपने क्या करना है, थोड़ा सा मटेरियल अपनी पाम यानी कि हथेली में रखना है, उसको इस तरीके से राउंड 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 घुमाना है और उसके बाद जो है आपकी हथेली की मदद से आप हाथ घुमाते जाएंगे तो आपकी गोल राउंड में कबाब जो है रेडी हो जाएंगे। साइडों से आपने इस तरीके से राउंड कर लेना है। और आप याद रखिएगा कि आपने एक मटेरियल की कबाब जिस तरीके से आपने रेडी किया है, सारे कबाब भी इक्वल ही मेजरमेंट के हिसाब से रेडी हो, कोई बड़ा कोई छोटा ना रेडी हो। और जो इस तरीके से एक जैसे खूबसूरत से प्यारे से कबाब आपके जो हैं वो रेडी हो जाएंगे। तो आपने इस तरीके से अपने साइज़ के मुताबिक जितनी आपको पसंद है, बड़े छोटे नॉर्मल साइज़ के हमने जो है वो रेडी कर लिए हैं कबाब। तो हम जो है इतने साइज़ के जो है कबाब रेडी करेंगे। ज़्यादा आपने पतला भी नहीं मटेरियल को रखना और ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना, बस हम इतने साइज़ का रखेंगे कि हमारी राउंड जो है गोल कबाब जो है वो ब्यूटीफुल से रेडी हो जाएं। तो इस तरीके से हमने जो है अपने सारे कबाब को रेडी कर लेना है। अच्छा, जितनी मैंने आपको चीज़ें बताई हैं सारी मेजरमेंट के हिसाब से जो है, अगर आप इतने मेजरमेंट के हिसाब से बनाते हैं कबाब, हमारे टोटल 23 कबाब्स जो हैं वो रेडी हुए थे। और अगर आप सारी चीज़ें जो हैं डबल करते हैं तो चीज़ें भी डबल होंगी, स्पाइसेस एंड इंग्रेडिएंट्स भी डबल हो जाएंगे। तो आपने जो है अपने हिसाब से चीज़ों को जो है वो मैनेज करना है। तो हमने कबाब्स रेडी कर लिए थे। जब सारे कबाब्स आपके रेडी हो जाएं तो आपने क्या करना है, इसको स्टे करना है रेफ्रिजरेटर में कम से कम वन आवर के लिए, अगर जल्दी है तो थर्टी मिनट्स के लिए, क्योंकि आपने जो है इसको रेडी करने के बाद फ़ौरन से फ्राई नहीं करना। फ्राई का प्रोसेस भी कोटिंग मैं आपको अभी बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले आपने इसको रेफ्रिजरेटर में छोड़ना ज़रूरी है ताकि ये सेटल हो जाए, बैटर जो है वो थोड़ा सा स्टे उसको मिले और जो है वो थोड़ा सा ठहर जाए। उसके बाद ही हम इसके कबाब रेडी करेंगे तो आपके कबाब टूटेंगे नहीं। अगर जो फ़ौरन फ्राई करते हैं उसके कबाब टूट जाते हैं और जो है वो सही तरीके से नहीं बनते। तो हमने जितने कबाब फ्राई करने हैं तो उसको हमने फिर रेफ्रिजरेटर से निकाल लेना है। उसके बाद अंडे की कोटिंग करनी है एंड then आपने ब्रेड क्रम्स की कोटिंग करनी है और उसके बाद इसको फ्राई करना है। अच्छा, आपने क्या करना है, साथ साथ कोटिंग करते जानी है और उसको फ्राई करते जाना है। पहले कोट करके नहीं रखना ताकि उसके जो है वो पानी ना छोड़े मटेरियल।
ठीक है। तो आपने जितने फ्राई करने हैं उतने ही कबाब निकालिएगा और बाकी को आप रेफ्रिजरेटर में छोड़ दीजिए। तो हमने क्या करना है, ऑयल को हमने प्री हीट कर लेना है पहले। उसके बाद आपने जो फ्लेम है वो आपने लो रखना है ताकि आपके कबाब जले ना, क्योंकि मटेरियल जो है हमारा सारा कुछ जो है वो ऑलमोस्ट बॉयल्ड ही हमने ऐड किया था। बस हमने जो है इसको लाइट गोल्डन ब्राउन करना है। तो हल्की आंच पर हम इसको लाइट गोल्डन ब्राउन करेंगे, ऑयल डालेंगे ऊपर से और जो है इसको जैसे ही एक तरफ से ब्राउन हो जाएगा तो साइड चेंज कर दीजिएगा। और जो और आपने क्या करना है, अपने कबाब को निकाल कर जो है एक दूसरे चूल्हे पर जो है आप तवा रख लीजिए, उसको प्री हीट करके बिल्कुल लो फ्लेम पे जो है आप छोड़ दीजिए तवे को, ताकि तवा नीचे से हल्की हल्की आंच से जो है वो गर्म रहे और आपके कबाब जो हैं आप ऊपर रखते जाएं। जितने आपने फ्राई करने हैं सारे कबाब इस तरीके से आप निकाल निकाल कर इस पर रखते जाएं। इससे ये होगा कि आपके कबाब जो हैं वो सॉफ्ट नहीं होंगे, क्रिस्पी रहेंगे और ठंडे नहीं होंगे। और इस स्टेप्स को फॉलो करते हुए आप गर्मा गर्म कबाब जो है अपने सर्व कर सकते हैं अपनी फेवरेट सॉस के साथ। तो यहाँ पर हमने जो है वो दही का रायता बना लिया था, दही पुदीने का चटनी के साथ जो हम रायता बनाकर जो है वो सर्व करेंगे। तो उम्मीद है कि तमाम वीडियोस की तरह ये वीडियो आपको पसंद आई हो। सो अगर पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, मेरी वीडियो को शेयर कीजिए फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ, कमेंट करके अपना फीडबैक दीजिएगा और मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अगर सांसों ने की वफा तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में आपकी गाइड के साथ और ये मिस्ट वीडियोस के साथ। तो उतनी देर के लिए take care yourself and your family members. Allah हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह। Click cards and visit my channel. I hope you like it and enjoy it. Bye bye, see you soon, bye.